सौर थर्मल पावर प्लांट सौर थर्मल पावर प्लांट में सूर की गर्मी को केंद्रित करके बिजली बनाई जाती है केंद्रित की गर्मी से भाब पैदा की जाती है और इस भाब से इंजन चलाया जाता है सौर थर्मल प्लांट कई तरह के होते हैं जिसमें पैराबॉला प्लांट या पैरोबॉलिक ट्रफ, लीनियर फ्रेनल, टावर टेक्नलोजी मुख्य है इसमें इस चित्र में आपको डिश स्टर्लिंग इंजन दिखाया गया है आईए अब हम पैराबॉलिक ट्रफ के बारे में जानते हैं पैराबॉलिक ट्रफ में एक पैराबॉले के आकार का चमक्ती सतह का चीशा या मिरर लगाया जाता है यह मिरर सूर की गर्मी को कलेक्टर ट्यूब में केंदरित करता है और उससे थर्मल आयल भाप या मॉल्टिन सॉल्ट जैसे थर्मिक फ्लूइट को गरम किया जाता है इस थर्मिक फ्लूइट को पानी से गुजारा जाता है जिससे पानी भाप में बदल जाता है पैराबॉलिक ट्रफ अभी तक की सबसे पुरानी सॉलर थर्मल पावर तकनीक है इसका करीब 15 वर्षों से इस्तिमाल किया जा रहा है है अब हम लीनियर फ्लैनल के बारे में जानेंगे लीनियर फ्लैनल एक लेंस होता है जिससे हम 200 सु 5,00 डिजिबी सेल्सियस तक तापमा उत्पन निकर सकते हैं लीनियर फ्लैनल से भी थर्मल लिक्विड को गरम किया जाता है और जिसे इंजन में भेज कर बिजली बनाई जाती है